अगर आपको कुछ तीखा चटपटा खाने का मन कर रहा है और घर में ब्रेड या पाव बच जाती है तो उससे आप ये टेस्टी, हेल्दी और फटाफट से बनने वाला नाश्ता बना के तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पे मेरे घर में कुछ पाव बचे हुए थे, उसी से मैं आपको ये रेसिपी बना के बताती हूँ। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Rasoi Recipe में। आज हम बनाएंगे बचे हुए पाव से एकदम टेस्टी चटपटा मुंबई स्टाइल में वड़ा पाव। तो यहाँ पे मैंने ये बचे हुए पाव लिए हैं और इसको कट करके इस तरीके से ऊपर से इसका छोटा सा पीस निकाल लेंगे। और अब आगे अंदर जो भी ब्रेड हल्की सी लगी हुई है वो थोड़ा-थोड़ा कट करके और आप इसी तरीके से चम्मच से सारी इसकी ब्रेड अंदर की निकाल लेंगे। और इसी तरीके से मैंने सारे पाव को कट कर दिया है ऊपर से और उसके अंदर से थोड़ी-थोड़ी ब्रेड सभी पाव में से निकाल ली है, क्योंकि उसी में हम अपना मसाला भर के चटपटा पाव तैयार करेंगे। आप भी एक बार ये रेसिपी ज़रूर बनाइए, ये बच्चों बड़ों सभी को बेहद पसंद आने वाली रेसिपी है। तो देखिए इसी तरीके से मैंने सारे पाव कट कर लिए हैं और बची हुई ब्रेड से आप ब्रेड क्रम्स बना सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से हमें अंदर से ब्रेड निकाल लेनी है और अब हमारे पाव बनने के लिए एकदम तैयार हैं। और ये ऊपर का हिस्सा जो है ये हम अलग साइड में रखेंगे, क्योंकि इससे हम बाद में इसको कवर करेंगे बीच में मसाला भर के। और ये जो बची हुई ब्रेड है इससे आप ब्रेड क्रम्स बना सकते हैं, तो ये भी हमारी वेस्ट नहीं जाएगी। अब तैयार करेंगे सॉस। तो यहाँ पे मैंने दो चम्मच टोमेटो केचप और दो चम्मच इस शेजवान सॉस लिया है और दोनों को अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। और अब हमने जो पाव कट किए हैं उसमें हम ये सॉस अच्छे से चारों तरफ से अंदर लगा देंगे। इस तरीके से चारों तरफ से सॉस लगाने से जब आप मसाला भर के तैयार करेंगे तो बहुत ही चटपटा फ्लेवर आएगा। ये आप एक बार बनाएंगे तो बच्चे बार-बार आपसे ये बनाने के लिए ज़िद करेंगे। इसी तरीके से सारा हमने सॉस लगा लिया उसमें अंदर पाव में। और अब एक पैन में दो चम्मच तेल और एक चम्मच बटर डालेंगे। तेल के साथ बटर डालने से बटर जलता नहीं है। और जैसे ही हमारा तेल और बटर गर्म होगा उसमें आधा चम्मच जीरा डालेंगे और जीरा चटकने लगे उसके बाद हम इसमें दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे। अगर आप ये बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप मिर्च कम कर सकते हैं। और अब डालेंगे एक बारीक कटा हुआ प्याज। अच्छे से इसको सौटे करेंगे और हल्का सा जैसे ही सॉफ्ट होगा हमारा प्याज, यहाँ पे हमें ब्राउन नहीं करना है, हल्का सा सॉफ्ट होगा तो हम इसमें डाल देंगे एक बारीक कटी हुई शिमला मिर्ची। आप चाहें तो इसमें और भी अपनी पसंद की वेजीज डाल सकते हैं।
इस तरीके से masala pav बनाएंगे आप तो बच्चों को पता भी नहीं चलेगा कि आपने कौन-कौन सी सब्जी इसमें डाल दी है। तो आप जो भी पसंद हो, गाजर, मटर, अपने टेस्ट के अनुसार या जो भी आपके घर में हो। मेरे पास शिमला मिर्ची और टमाटर ही था तो मैंने ये दोनों चीज़ डाल दी है। अब इसमें क्या करेंगे, एक बारीक कटा हुआ टमाटर डालेंगे। इन सब्जियों को हमें ज़्यादा नहीं पकाना है, बस हल्का सा सौटे करना है। और टमाटर डालने के बाद इसको भी अच्छे से एक मिनट के लिए चला लेंगे। और अब हम इसमें डालेंगे सूखे मसाले। तो यहाँ पर सबसे पहले मैंने एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर डाला है। और अब हम इसमें डालेंगे आधा ही चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। इससे हमारी भाजी का कलर बहुत ही अच्छा आएगा। और अब डालेंगे एक बड़ा चम्मच पाव भाजी मसाला। इन सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे और लगातार चलाते हुए इसी तरीके इसको हल्का सा फ्राई करना है। और अब डालेंगे इसमें टेस्ट के अनुसार नमक। तो यहाँ पे मैंने आधा चम्मच नमक डाला है और इसको मिक्स करके इसको ढक कर दो मिनट के लिए छोड़ देंगे ताकि हमारे मसाले का सारा फ्लेवर सब्जियों में आ जाए। तो इस तरह से धीमी गैस पे हम इसको ढक कर दो मिनट के लिए ढक देंगे और दो मिनट बाद अब हमारा मसाला तैयार है। तो अब इसको प्लेट में निकालने से पहले इसमें एकदम टेस्टी चीज़ डालेंगे और वो है एक चम्मच हम इसमें डालेंगे सोया सॉस। सिर्फ एक ही चम्मच डालना है, क्योंकि अगर ज़्यादा डाल देंगे तो हमारी ये जो मसाला है ना वो कड़वा सा हो जाएगा। तो सिर्फ एक चम्मच डालें, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है फ्रेंड्स। आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। और अब डालेंगे ढेर सारा हरा धनिया। अब हमारा मसाला बनके तैयार है। इसको निकाल लेती हूँ एक प्लेट में और प्लेट में निकाल लिया है। और ये ठंडा, हल्का सा ठंडा होने पर इसमें दो से तीन चम्मच आप मोज़रेला चीज़ डाल लें। अगर आपके पास मोज़रेला चीज़ नहीं हो तो आप कोई भी चीज़ जो भी हो आपके पास वो आप इसमें थोड़ी सी ऐड कर दें, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा और बच्चे हमारे बेहद पसंद करेंगे। तो अब हमने जो पाव में सॉस लगा के रखी थी उसको लेंगे और जो हमने ये मसाला तैयार किया है उसको इसमें अच्छे से फिल कर देंगे दबा दबा के। इससे हमारे चटपटे पाव बन के तैयार होंगे और छोटी छोटी भूख के लिए जब भी बच्चे कभी शाम को मांगते हैं तो ये फटाफट से बनने वाली रेसिपी है। घर में जो भी सब्जियां रखी हों आप उसको इस तरीके से इसमें फिल कर दें और ऊपर से जो हमने कट किया था ना पीस, उसको इस तरीके से बंद कर देंगे तो हमारा मसाला बिल्कुल भी नहीं फैलेगा। और अब एक तवा पे आप बटर, घी जो भी आप डालना चाहें वो डालें और इसको अच्छे तरीके से मेल्ट हो जाएगा हमारा तवा जैसे गर्म होता है। अब हम पाव को अच्छे से सेक लेंगे।
तो इस तरीके से पाव जब आप सेकेंगे तो बाहर से बहुत ही क्रिस्पी पाव और बटर में तो क्या कहने, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो इस तरीके से हमें पाव रख के चारों तरफ से इसको पहले अब इसको हम एक तरफ से सेकेंगे तो ढक देंगे, जिसमें हमने जो चीज़ अंदर डाला है ना वो हल्का सा मेल्ट हो जाएगा। तो इस तरीके से ढककर हमें पका लेना है। और अब हम दोनों साइड से इसी तरीके से क्रिस्पी होने तक इसको सेक लेंगे। और इसको चारों तरफ से आप थोड़ा-थोड़ा बटर लगा के चारों तरफ से अच्छे से सेक लीजिए। ये बहुत ही टेस्टी लगते हैं खाने के बाद। फ्रेंड्स, अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ मुझे कमेंट्स करके बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी और इसे आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। देखिए इस तरीके से मैंने चारों तरफ से इसको बटर लगा के इसी तरीके से क्रिस्प होने तक चारों तरफ से सेक लेना है। तो जो भी ये बटर वाली रेसिपी आपकी ये खाएगा ना तो उसके मुंह में पानी आ जाएगा, देखते ही कितनी टेस्टी लग रही है और खाने के तो कहने ही क्या। इस तरीके से चारों तरफ से सेकने पे अंदर का जो चीज़ है ना वो भी मेल्ट हो जाएगा। तो अब हमारा ये पाव चारों तरफ से सिक गया है और अब हम इसको निकालते हैं एक प्लेट में। इसे आप हरी चटनी, टोमेटो केचप, जिससे भी खाना पसंद करें, ये बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो आप भी एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। Thank you.